Hello friends, welcome to your own channel Market Seekho Ji. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कमाल की कंपनी के बारे में जिसके फंडामेंटल्स तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं और लेकिन ये शेयर क्योंकि नेगेटिव ट्रेंड के अंदर ट्रेड कर रहा है और ये शेयर लगातार एक पिछले एक डेढ़ साल से गिरता चला आ रहा है। ये शेयर 4000 के लेवल से अब 1300 के लेवल पर आ चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं Gland pharma के बारे में। कंप्लीट डिस्कशन करेंगे इस वीडियो के अंदर इस कंपनी के बिजनेस के बारे में। मैं आपको इसके फंडामेंटल्स भी दिखाऊंगा और मैं आपको चार्ट के अंदर दिखाऊंगा कि क्या लेवल हमें एक्सपेक्ट करना चाहिए और साथ ही साथ मैं आपको एक मार्केट की साइकोलॉजी भी दूंगा इस वीडियो के अंदर कि हमें बिल्कुल भी डरना नहीं चाहिए, क्योंकि मैं आपको कुछ ऐसे चार्ट्स भी दिखाऊंगा कि आपको लगेगा कि यार ये एक जस्ट एक साइकोलॉजी गेम है जो कि बड़े प्लेयर्स एक रिटेलर्स के साथ खेलती हैं और जो फ्रेंड्स ऊपर के लेवल पर अटक गए हैं उनको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस मौके का बिल्कुल एक फ़ायदा उठाना चाहिए नीचे के लेवल पर जो ये शेयर आ रहा है और डेफिनेटली आपको इस वीडियो के अंदर सभी आंसर मिलने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगी आपके लिए। और जो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ आपको मिलेगा हंड्रेड परसेंट जेन्युइन कंटेंट। तो फ्रेंड्स विदाउट वेस्टिंग your time हम चलते हैं डायरेक्ट वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कंपनी के business model के बारे में, ताकि हमें क्लियर हो सके कि इस बिजनेस में कितना दम है। और मेरा ये दावा है कि आप business model को जानने के बाद आप डेफिनेटली कहेंगे कि ये बिजनेस तो अल्टीमेट है और ये ऐसा बिजनेस है जो कभी भी बंद नहीं होने वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये कंपनी क्या करती है। तो देखिए ये जो कंपनी है ये 1978 के अंदर एस्टेब्लिश हुई थी इंडिया के अंदर, हैदराबाद के अंदर। और ये कंपनी मेनली जब ये कंपनी स्टार्ट हुई थी तो ये कंपनी बिल्कुल स्मॉल वॉल्यूम के अंदर ये काम करती थी और वो भी पेरेंटल जो प्रोडक्ट्स आते हैं उसके अंदर ये काम करती थी। लेकिन बाद में इस कंपनी ने अपने आप को असली रूप में इस्टेब्लिश किया और ये one of the finest player आप कह सकते हैं, बिल्कुल एक फोकस्ड प्लेयर है जो कि स्पेसिफिकली इंजेक्टेबल्स के अंदर ये कंपनी काम करती है। जितने भी इंजेक्टेबल्स आते हैं उसके अंदर ये कंपनी स्पेसिफिकली फोकस है। और साथ ही साथ इस कंपनी की जो मार्केट है, जो इस कंपनी के फुटप्रिंट है वो ग्लोबल फुटप्रिंट है और 60 कंट्रीज़ के अंदर इस कंपनी का प्रोडक्ट प्रोडक्ट सेल होते हैं। तो आप इसी से आइडिया लगाइए कि बिजनेस कितना ज़बरदस्त है। उसमें से जो इम्पोर्टेंट मार्केट्स है वो यहाँ इन्होंने बता रखी हैं। तो देखिए उसमें से सबसे पहले आता है अमेरिका, यूरोप, Canada, Australia, India और अदर मार्केट्स का भी इन्होंने यहाँ बता रखा है। तो आप इसी से समझिए कि एक कंपनी का जो बिजनेस है वो यूएस के अंदर भी चल रहा है, यूरोप के अंदर भी चल रहा है, कनाडा के अंदर भी चल रहा है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, इंडिया के अंदर, अदर मार्केट्स के अंदर। और क्या आपको लगता है कि ऐसी कंपनी फेल होने वाली है जिसका इंजेक्शन, इंजेक्टेबल्स का काम है? और आपको भी पता है कि इंजेक्टेबल का जो काम होता है वो अपना में कितना डिफ़िकल्ट काम है और इसमें एक नए प्लेयर का आना अपने आप में बहुत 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 टफ है फ्रेंड्स। और अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये कंपनी यहाँ ये बता रहे हैं कि ये B to B business model के अंदर ये डील करते हैं और कंपनी का यहाँ काफ़ी अच्छा एक्सीलेंट ट्रैक रिकॉर्ड है डेवलपमेंट के अंदर। देखिए यहाँ इन्होंने क्लियर बता रखा है कि ये कंपनी डेवलपमेंट के अंदर अच्छा रिकॉर्ड रखती है, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर भी अच्छा रिकॉर्ड है और मार्केटिंग के अंदर भी अच्छा रिकॉर्ड है इतने कॉम्प्लेक्स बिजनेस का भी। तो ये बहुत अच्छे अच्छे साइंस है इस कंपनी के लिए। और की पॉइंट्स की अगर हम बात करें तो देखिए इस कंपनी का जो मेनली जो बिजनेस है वो बी टू बी बिजनेस है और कंपनी का ninety पर सिक्स, नाइन्टी सिक्स परसेंट रेवेन्यू इसी मॉडल से आता है। और कंपनी ने यहाँ क्लियर बता रखा है कि यूएस से 71% इनका रेवेन्यू जनरेट हुआ था as per annual report financial year 2020 और 18% जो रेवेन्यू है वो कंपनी का इंडिया से जनरेट हुआ था एज पर एनुअल रिपोर्ट 2020। और देखिए यहाँ कंपनी ने बता रखा है कि इंडिया के अंदर ही खाली कंपनी के पास जो सेल फोर्स है 200 प्लस लोगों की इनके पास सेल फोर्स है और काफ़ी ज़्यादा इनका अच्छा नेटवर्क है इंडिया के अंदर भी। और कंपनी ने यहाँ क्लियर बता रखा है कि कंपनी यहाँ स्पेसिफिकली क्वालिटी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ध्यान देती है। आप ये देखिए कि पहली बात तो इतना टफ बिजनेस और उसके बाद कंपनी ने अपने 31% जो एम्प्लॉई हैं वो स्पेसिफिकली क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए बिठा रखी हैं। और इतना टिपिकल बिजनेस होने के बाद भी कंपनी ने यहाँ बता रखा है कि इनको कभी भी कोई भी वार्निंग नहीं मिली है यूएस एफडीए की तरफ से। तो ये बहुत बहुत बड़ी बात है इस कंपनी के लिए। और मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी की अगर हम बात करते हैं तो देखिए कंपनी के पास 7 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है, जिसमें से 3 तो ये एपीआई फैसिलिटी के रूप में यूज़ करते हैं और जो अदर 4 फैसिलिटी है उसमें से ये फॉर्मुलेशन बनाने का ये काम करते हैं, जिसमें से 1 ओनकोलॉजी है तो ये मेनली कैंसर के लिए आप ये कह सकते हैं ये डिपार्टमेंट होता है। तो कुछ अदर डिपार्टमेंट्स भी हैं जहां ये कंपनी अपना फोकस कर रही है। और कंपनी ने यहाँ बता रखा है कि हमारी जो प्रोडक्शन है टोटल तो देखिए 75 करोड़ की प्रोडक्शन है पर ईयर की।
तो ये काफ़ी अच्छे साइंस है इस कंपनी के लिए। और साथ ही साथ कंपनी का ये भी कहना है कि कंपनी आने वाले टाइम में जितने भी एपीआईज़ हैं वो अपने घर के अंदर ही बनाना चाहती है और जितने भी एपीआईज़ हैं उनकी जो अभी मैन्युफैक्चरिंग कर रही है और आने वाले टाइम में जो मैन्युफैक्चरिंग और कंपनी करने वाली है, इन सभी की प्रोडक्शन कंपनी चाहती है कि अपने ही हाउस में बनाई जाए। तो ये ग्रोथ साइन है काफ़ी अच्छे। और यूएस पोर्टफोलियो की अगर हम बात करें तो देखिए कंपनी के पास total two six seven A and D A filings हैं, जिसमें से 215 तो अप्रूव्ड है इस कंपनी की, तो और उसमें से 50 जो इंजेक्टेबल्स हैं वो ऑन्कोलॉजी के लिए है और, और 26 ऑप्थामेलिक के लिए बनाए गए हैं। ऑप्थामेलिक एक्चुअली ये जो डिपार्टमेंट है ये आई से रिलेटेड होता है मेनली। तो कंपनी काफ़ी ज़्यादा, आप देखिए कि कितना अच्छा फोकस है इस कंपनी का कि लगातार लगातार ये कंपनी रिसर्च कर रही है और नए नए इंजेक्टेबल्स निकाल कर कंपनी स्पेसिफिकली उस एरिया के अंदर डील कर रही है कि जहाँ पर आप ये लगा लीजिए एक तरह की मोनोपोली सिचुएशन होती है, क्योंकि आप देखिए कैंसर के अंदर भी एक मोनोपोली सिचुएशन है, आइज़ के अंदर इंजेक्टेबल्स बनाना भी एक मोनोपोली गेम ही हो जाती है, क्योंकि जल्दी से कोई भी इंजेक्टेबल्स यहाँ बनाता नहीं है। तो ये बहुत अच्छे साइन है इस कंपनी के लिए। कंपनी ने यहाँ ये भी बता रखा है कि कंपनी अपनी सेल का फाइव परसेंट जो रेवेन्यू का जो फाइव परसेंट है वो अपनी आर एन डी के अंदर खर्च करती है। तो कंपनी लगातार अपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट को और इम्प्रूव करती जा रही है ताकि वो अपनी क्वालिटी को और बेटर और बेटर कर सके। और कंपनी ने यहाँ ए पी आई कैपेसिटी की अगर हम बात करें, बता रखी है थी कंपनी ये बता रही है कि जो ए पी आई कैपेसिटी है वो थर्टी परसेंट रेवेन्यू का कंट्रीब्यूशन करते हैं यहाँ पर। तो ये एक बहुत अच्छे साइन है। तो ये है फ्रेंड्स मोटा मोटा इसके बिजनेस के बारे में। तो आपको समझ आएगा कि एक बिजनेस बड़ा कमाल का है, इंजेक्टेबल्स का बिजनेस है। और आपको ही पता है कि इंजेक्टेबल्स कितने ज़्यादा लगते हैं आज के टाइम में। और कोई कंपनी अगर स्पेसिफिकली इंजेक्टेबल्स के बिजनेस में है और काफ़ी अच्छा प्लेयर है तो मैं यही मानता हूँ कि ये बिजनेस बहुत ही अल्टीमेट है और बिल्कुल भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। और आइए अब हम कंपनी के फंडामेंटल्स की बात कर लेते हैं। उससे पहले हम कंपनी के बारे में थोड़ी सी और फाइनेंशियल डिस्कशन कर लेते हैं। तो देखिए जो कंपनी का मार्केट कैप है वो देखिए बाईस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। और कंपनी का जो शेयर एट प्रेजेंट ट्रेड कर रहा है वो तेरह सौ छप्पन के अंदर ट्रेड कर रहा है। और कंपनी का आर ओ सी देखिए आप चौबीस का, कंपनी का आर ओ ए देखिए एटीन का। कोई भी फ्रेंड घबराने की बात ही नहीं है फ्रेंड इसमें। और पेग रेशियो देखिए आप पॉइंट नाइन फाइव का, तो ये भी ये भी काफ़ी अच्छा है। और मैं यहाँ ये बताना चाहूँगा कि कंपनी की ईपीएस देखिए आप, पर शेयर ईपीएस सिक्सटी रुपीज़ की ईपीएस है। और मेरे हिसाब से ये शेयर काफ़ी काफ़ी अच्छा कर रहा है, ये कंपनी काफ़ी अच्छा करेगी फ्रेंड्स।
और अगर हम बात करें डेट टू इक्विटी रेशो की, देखिए ज़ीरो ज़ीरो की डेट टू इक्विटी रेशो है। और इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें तो 1931 की तो यहाँ इंट्रिंसिक वैल्यू दिखा रहा है ये स्क्रीनर, और शेयर ट्रेड करा है तेरह सौ पे। तो डेफिनेटली आपके लिए तो वैल्यू इन्वेस्टिंग वाला कंसेप्ट आ चुका है कि शेयर इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे जा रहा है और जितना नीचे जाए ये तो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। और रिटर्न ऑन एसेट देखिए सोलह परसेंट की रिटर्न ऑन एसेट है, और आप क्या लेंगे? आप एक कॉमन सेंस लगाइए कि शेयर सेवेंटी परसेंट के आसपास टूट टूट चुका है और डी की होल्डिंग अभी भी ट्वेंटी थ्री परसेंट, ये क्यों? और एफ आई की होल्डिंग भी still four percent, share seventy percent correct हो चुका है, हंड्रेड ही तो मैक्सिमम होता है फ्रेंड्स। तो आप इसी से कॉमन सेंस लगाइए ना। और प्रमोटर होल्डिंग देखिए आप 57 परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग है, और प्लेजिंग देखिए बिल्कुल ज़ीरो परसेंट की प्लेजिंग है। अब बात करते हैं कंपनी के fundamentals की। तो देखिए अब कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देखते हैं। तो सेल देखिए दो दो हज़ार चौदह के अंदर नौ सौ इक्यानवे करोड़ की सेल थी, वही दो हज़ार बाईस के अंदर चौवालीस सौ करोड़ की सेल हो चुकी है। तो बहुत ही अच्छे साइन है, बहुत ही कमाल की ग्रोथ है। और अगर हम बात करते हैं ऑपरेटिंग मार्जिन की, तो देखिए ऑपरेटिंग मार्जिन आप देखेंगे लगातार ये थर्टी परसेंट के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है, तो ये बहुत ही अच्छे साइन है ऑपरेटिंग मार्जिन के अंदर भी कमाल का ऑपरेटिंग मार्जिन है। और नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें दो हज़ार चौदह के अंदर जो प्रॉफिट 224 करोड़ का था, वही अब 1200 करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है, तो एक कमाल का प्रॉफिट है, लगातार बहुत अच्छी ग्रोथ दिखा रहा है। चाहे आप बात कर लीजिए सेल की, चाहे आप बात कर लीजिए ऑपरेटिंग मार्जिन की, चाहे आप बात कर लीजिए और परसेंटेज की अगर हम बात करें तो देखिए सेल देखिए अगर आप टीटीएम को छोड़ दीजिए तो लगातार ट्वेंटी से ऊपर की सेल ग्रोथ दिखा रहा है। और प्रॉफिट ग्रोथ की अगर हम बात करें तो करंट टीटीएम को अगर आप छोड़ दीजिए तो देखिए इसके अलावा थर्टी डबल डिजिट में प्रॉफिट ग्रोथ दिखा रहा है। और रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए आप लगातार लगातार कॉस्ट ऑफ इक्विटी से ऊपर आ रही है ट्वेंटी नाइनटीन, तो बहुत अच्छे साइन है ये ग्रोथ क्वालिटी कंपनी बिजनेस के लिए। और अगर हम बात करें कंपनी के फ्रेंचाइजी वैल्यू की, तो बहुत ही शानदार फ्रेंचाइजी वैल्यू है कंपनी की, तो कोई शक नहीं है इसमें। और मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, देखिए प्रमोटर होल्डिंग की अगर हम बात करें या होल्डिंग्स की अगर हम बात करें तो देखिए पब्लिक की होल्डिंग इस शेयर के अंदर लगातार लगातार कम होती जा रही है। देखिए आप 18, 15, 14, तो लगातार हमारे रिटेल इन्वेस्टर इस शेयर्स को बेचते जा रहे हैं, जबकि डीआईएस की होल्डिंग देखिए लगातार इंक्रीज हो रही है सतारह, इक्कीस, तेईस। तो ये आप समझिए खिलाड़ी ले रहे हैं, पब्लिक बेच रही है। और एफ आईज ने तो आप सबको पता है कि माल बेचा ही है पिछले कुछ टाइम्स के अंदर। तो आप सभी को पता है कि एफ आई सेल कर रही हैं सभी जगह, तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है, पब्लिक निकल रही है, खिलाड़ी अंदर आ रहे हैं। और आप समझ सकती हैं कि ये क्या चल रहा है कि पब्लिक बाहर और खिलाड़ी अंदर। तो ये है मोटा मोटा इस कंपनी के बारे में, इसके फंडामेंटल्स के बारे में। और मैं आपका आपको इसका चार्ट दिखाता हूँ। तो देखिए ये है इसका चार्ट। तो देखिए ये है इसका चार्ट, यहाँ मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो देखिए ये जो लाइन है ये रेसिस्टेंट का काम कर रही है। जब तक ये शेयर इस लाइन से ऊपर नहीं जाएगा तो ये शेयर ऊपर नहीं जाने वाला। और नीचे लेवल्स की अगर हम बात करें तो देखिए जो लेवल्स यहाँ देखने को मिल रहे हैं तो ये एक तो ये थाउजेंड के आसपास इसका एरिया बनता है और दूसरा अगर इसको तोड़ता है तो ये साढ़े सात सौ के आसपास इसका सेकंड एरिया बनेगा। तो यहाँ किसी भी इस एरिया के पास ये शेयर यहाँ आपको आता हुआ दिख सकता है और यहाँ से रिवर्सल आ सकता है। जब तक ये शेयर, मैं ये कहना चाहूँगा पंद्रह सौ या सतारह सौ से ऊपर नहीं जाएगा तो आपको रिवर्सल के कोई भी साइन यहाँ नज़र नहीं आने वाले। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरिया रहने वाला है और मेरा ऐसा मानना है कि अभी गिरावट और आ सकती है इस शेयर के अंदर। तो definitely it's a buying opportunity, बल्कि आपको घबराने की बजाय इस अपॉर्चुनिटी का डेफिनेटली एक बेनिफिट लेना चाहिए, मेरा ऐसा ये कम मानना है। और मैं अब आपको दिखाना चाहूँगा, ये कुछ मैंने पिछले और शेयर्स के चार्ट निकाले हैं। तो देखिए अगर आप साइकोलॉजी समझिए फ्रेंड्स कि देखिए ये शेयर है एक, इसके अंदर देखिए डाउनफॉल कितना आता है सेवेंटी परसेंट। देन ये शेयर को क्या किया गया है, उसके बाद ये उड़ाकर ले गए हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ कितना डाउन ट्रेंड है सेवेंटी सेवन परसेंट का, उसका ये शेयर का हाल क्या हुआ आप खुद देखिए। उसके बाद देखिए एक और शेयर यहाँ पर क्या हाल हुआ है सिक्सटी एट परसेंट की डाउनफॉल, देन देखिए। उसके बाद देखिए एटी वन परसेंट की डाउनफॉल, देन देखिए आप। उसके बाद देखिए सेवेंटी फोर परसेंट की डाउनफॉल, देन आप खुद देखिए। तो फ्रेंड्स मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि ये एक मार्केट की साइकोलॉजी है यार। लार्ज कैप शेयर फिफ्टी परसेंट तक आम गिरते हैं और जो मार्केट का जो ये बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं ना, इनका जो मेन एरिया होता है सिक्सटी से नाइन्टी परसेंट का एक ग्री ग्रे एरिया होता है, जहाँ से शेयर को कहीं पर भी ये वापस रिवर्स कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, आपने बिल्कुल भी इस मार्केट से लड़ना नहीं है, आपने सिंपल एक काम करना है। अब मार्केट के अंदर जो भी हाई बन रहा है ऑल टाइम हाई, उसका सिक्सटी परसेंट माइनस निकालिए। जैसे सपोज हंड्रेड हाई है तो माइनस सिक्सटी परसेंट यानी फोर्टी, फिर सेवेंटी, फिर एटी, फिर नाइन्टी, ये सिक्सटी सेवेंटी एटी नाइन्टी आप एरिया निकालिए। आप उस हर लेवल पर आप थोड़ी थोड़ी बाइंग कीजिए। जब इन्होंने रिवर्स किया ना शेयर, आप खुद देखेंगे आपको कहीं पर भी मौका नहीं देने वाले हैं फ्रेंड्स। मैक्सिमम हंड्रेड ही तो है, आपको कहीं पर भी ये मौका नहीं मिलेगा। ये रिवर्स होते ही ये शेयर एकदम भागेगा और ये बड़े प्लेयर अक्वायर कर रहे हैं शेयर को आपसे बिकवा कर। तो ये एक साइकोलॉजी है फ्रेंड्स, इस मार्केट में आपको समझना पड़ेगा।
अगर आपको काम करना है तो आपको इस मार्केट साइकोलॉजी को समझना पड़ेगा, क्योंकि किसी भी शेयर के लिए असली बाइंग होती है सिक्सटी टू नाइन्टी परसेंट के अंदर। और मैं ये बात मानता हूँ कि पहला जो फिफ्टी परसेंट एरिया होता है वहाँ पर आपको शेयर बाई करना ही नहीं चाहिए। आपने वॉरेन बफेट को हमेशा सुना होगा कि जब सभी फियरफुल होते हैं आपको ग्रीडी होना चाहिए, ये एक उनका कोट है। तो यहाँ वो परफेक्टली अप्लाई होता है कि पहला जो फिफ्टी परसेंट होता है वो एक्चुअल में वो सेलिंग एरिया होता है, और जो सिक्सटी से नाइन्टी या सिक्सटी से हंड्रेड, जो हंड्रेड तो आता ही नहीं है, सिक्सटी टू नाइन्टी परसेंट का एरिया होता है, ये एक्चुअल में बाइंग जोन होता है। तो आपको स्मार्टली बाइंग करनी है थोड़ी थोड़ी, और आपको जस्ट मार्केट से बिल्कुल भी लड़ना नहीं है। आप अपने बाइंग कीजिए और उसके बाद जस्ट पेशेंस रखिए, देन आपको रिजल्ट यहाँ जो मिलने वाला है ना फ्रेंड्स, आप खुद देखेंगे। तो फ्रेंड्स ये है कंप्लीट डिस्कशन इस वीडियो के अंदर, आपको समझ आ गई होगी आई थिंक ये साइकोलॉजी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के अंदर एक और शानदार कंपनी के साथ। तब तक के लिए take care and thank you so much.